एक मई से अठारा से ज्यादा उम्र के लोगों के लिए वैक्सिनेशन शुरू हो रहा है अब जाहिर सी बात है ऐसे में लोगों के मन में वैक्सिनेशन को लेकर कई तरह की सवाल हैं लेकिन चंदा मत करिये उनके जवाब हम आपको दे रहे हैं वैक्सिन के लिए रेजिस्ट्रेशन कैसे करें वैक्सिन का रेजिस्ट्रेशन आप आरोगे से तू एप या कोविन पोर्टल पर कर सकते हैं यहां आप अपनी सुविधा से वैक्सिन लगवाने का दिन और समय त्या कर सकते हैं रेजिस्ट्रेशन के लिए किन-किन डॉक्यूमेंट्स के जरूरत होगी। रेजिस्ट्रेशन के लिए एक पासपोर्ट साइस फोटो के साथ कोई भी एक सर्टिफाइड फोटो आईडी प्रूफ जैसे आधार, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड, वोटर आईडी वगएरे की जरूरत होगी। क्या वैक्सीन लगवाने के समय भी फोटो आईडी ले जानी होगी। हाँ, जो आईडी आपने रेजिस्ट्रेशन के समय दी थी, उसी को साथ ले जाना होगा। वैक्सीन के कितने डोज होंगे और कितने दिनों के अंतर पर इन्हेल ले ना होगा। पाई गई हैं, इसलिए दोनों ही वैक्सीन बहतर हैं। मरीज या किसी भी गंभीर बीमारी से पीड़ित व्यक्ती वैक्सीन ना लगवाएं। बिल्कुल नहीं, आप पहला डोज जिस भी वैक्सीन का लगवा रहे हैं, दूसरा डोज भी उसी वैक्सीन का लगवाएं। क्या वैक्सीन लगवाने के बाद भी मास्क लगाना पड़ेगा। बिल्कुल वैक्सीन लगवाने के बाद भी पहले की तरह ही सावधानी बरतना जरूरी है। शरीर में एंटी बोडी बनना कब शुरू होगी। वैक्सीन के दोनों डोजिस लेने के दो से तीन हफ़तों के भीतर शरीर में एंटी बोडी बनना शुरू हो जाती है। वैक्सीन लगने के बाद किस तरीके लक्षन दिख सकते हैं। जिस जगह वैक्सीन लगाई गई वहाँ हलका दर्द, सिर्दर्द, बुखार, चिर्चिडापन, चक्कर आना जैसे लक्षन दिख सकते हैं। ऐसा होने पर डॉक्टर की सलाह से दवा ले सकते हैं। क्या वैक्सीन लगाने के बाद भी कोरूना हो सकता है। वैक्सीन कोरूना से बचाव की 100% गारंटी नहीं देती है, लेकिन कोरूना से लडने में आपकी शक्ती जरूर बढ़ा देती है। वैक्सीन से पीरियट पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा। तरकारी वैक्सीन सेंटर में दोनों ही वैक्सीन मुफ्त में लगाई जा रही है। तो उमीर है वैक्सीन को लेकर सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। तो जल से जल वैक्सीन लगवाएं और कोरूना को हराएं।